बिहार के किशन गंज के थानेदार अश्वनी कुमार की बंगाल में भीड ने पीट-पीट कर हत्या कर दी अश्वनी कुमार एक अप्राधी को पकड़ने गए थे लेकिन तब ही वहाँ पर उन पर हमला किया गया और सीमांचल बिहार और बंगाल के बदमाशों ने पीट-पीट कर उनकी हत्या कर दी सीमांचल के इलाके पूरी तरह से पुलिसिया कंट्रोल से बाहर है एक आकड़े के मुताबिक महाल लगबग साड़े 300 मामले के आरोपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है और उनमें से अधिकतर हत्या के आरोपी है इसकी वज़ा क्या है कि बिहार का एक बहुत बड़ा इलाका आज भी सामान कानून विवस्था से उपर चल रहा है उसकी वज़ा है बंगाल, बंगलादेश और नेपाल की सीमाओं से होने वाली गुस्पैटों पर रोक टोक का ना होना इस गुस्पैट पर नितीश कुमार जी कहते है कि किसमे दम है कि हमारे लोगों को बिहार से बाहर निकालेगा जबकि भाजपा समेत कई दल वहाँ एनारसी के पक्षधर है कारण है कि वहाँ पर एक बहुत बड़ी मुस्लिम आबादी है जो यहां के मूल नागरिक नहीं है बलकि वो नेपाली और बंगलादेशी घुस्पैट ही है और यह अपराधी बस बिहार तक सीमित नहीं है बलकि यह सीमांचल के तराइक शेत्र और नेपाल के रास्ते उत्तरा खंड और उत्तर प्रदेश महुचते हैं यह इलाका एक अपराधियों के लिए सेफ कोरिडोर के तौर पर काम करता है आज इसी मुद्दे को समझने की कोश़श करते हैं नमस्कार मेरा नाम है अनुराग मस्रा और आप जंता जंशन देख रहे हैं एक नजर डालते हैं सीमांचल बिहार की आबादी पर तो सीमांचल बिहार की आबादी लगबग एक करोड है जिसमें मुखिता चार जिले शामिल है पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज और अरिया अकेले किशनगंज में मुसलमानों की आबादी 7.67% में कटिहार में 43% अररिया में 40% और पूर्णिया में 38% हालांकी 2011 की जनगणा की अनुसार बिहार की 10 करोड की आबादी में मुसल्मान केवल 16.5 प्रतिशत है तो एक तरह से ये इलाका पूरी तरह से मुसलिम प्रभाववाला इलाका है अब सवाल ये है कि मुसल्मान आबादी ज्यादा होने से घुस्पैट का क्या संबंध होता है तो संबंध है संबंद ऐसे कि जिस तरह से बंगाल से मुसल्मान घुसपैठिये कुछ दुनों के बाद यहां आकर वोट बैंक बन जाते हैं क्योंकि जाहिर है वहाँ उनको सेट होने में ज्यादा समय नहीं लगता उनके लिए वहां के हालातों, रीत रिवाजों और चाल चलन को अडाप्ट करना आसान होता है और राजनेतिक संरक्षन उस इलाके को बाकाइदा मिलता है तो कानूनी कारवाही होने का भी डर नहीं रहता क्योंकि कोई भी नेता कारवाही करके अपना मुसल्मान वोट बैंक वहां का नहीं गवाना चाहेगा चाहे उसके लिए थोड़ा अनयतिक ही होना पड़े वैसे भी नेताओं की नयतिकता से तो हम सभी वाकिवी हैं अब वोट बैंक को समझते हैं बिहार का सीमा अंचल इलाका जहां पूर्णिया, कठियार, किशन गंज और अररिया जिले शामिल हैं जिसमें कुल 24 विधान सभा सीटें आती हैं इस इलाके में ज्यादा तर पिछड़ी जाती के लोग हैं इसमें 47 प्रतिशत आबादी मुसल्मानों की है, इस लिहाद से मुसलिम वोट इस ख्षेतर में एहम माना जाता है कई इलाकों में तो 70 प्रतिशत से भी ज्यादा मुसल्मान आबादी है जो एकमुष्ट वोट बैंक बनता है पिछले चुनाओं में इस वोट बैंक को कैश होते हम सब ने देखा है बिहार या हिंदी पट्टी में खास कोई दखल ना रखने वाली असुद्दीन OSE की पार्टी AIMIM ने 5 सीटें इसी इलाके से जीती बाकी बिहार में AIMIM का जीतना तो दूर कोई खास चुनाओं लड़ने में भी दखल नहीं रहा तो कैसे इंकार किया जा सकता है ये 24 सीटें मुसलिम बहुलता वाली है और इनके सारे वोट बस धरम के नाम पर जाते हैं AIMIM का 5 सीटें जीतना इस बात का बेहद सबूद है इसलिए कोई भी राजनेतिक पार्टी इस वोट बैंक को डिस्टरब नहीं करना चाहती NRC या घुस्पैट को रोकने की बात करके क्योंकि आज का घुस्पैट या हत्यारा और अपराधी कल को उनका वोटर है बंगाल में ये सब चीजें हमने देखी हैं पिछले 20-30 सालों में कैसे बदली हैं खैर लोट करके आते हैं घुस्पैट पर बिहार सरकार के मंतरी और बीजेपी नेता राम सूरत राय ने दावा किया है कि सीमानचल के इलाके में स्थानिय लोगों की मदद से घुस्पैट हो रही है नितीश के मंतरी का याभी कहना है कि इसके लिए घुस्पैट ये विदेशों से मिलने वाले पैसे से सीमानचल के इलाकों में जमीने खरीद रहे हैं जो आने वाले समय में बिहार के साथ साथ देश के लिए खत्रा बन सकते हैं। पुर्णिया, अररिया और भागलपुर दौरा के दौरान स्थानिये लोगों ने उन्हें जानकारी दी कि उनके इलाके में एक विशेष समुदाय के स्थानिये लोगों दौरा बाहरी लोगों का घुसपैट कराया जा रहा है उसमें मदद की जा रही है। साथ ही उन्हों ने ये भी कहा कि वहाँ दलालों द्वारा फर्जी कागजात के आधार पर घुसपैटियों को जमीन उपलब्द करायी जा रही है लेकिन वही जो उपर कहा कि राजनेतिक वोट बैंक को कोई डिस्टरब नहीं करना चाहता इसलिए बाकी सभी पारिटिया इ वहाँ जिन लोगों को अवैद तरीके से गुसाया जा रहा है यकीन कीजिए आज नहीं तो कल वो बिहार के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बनेंगे और बिहार के साथ-साथ आजपास के इलाकों के लिए भी बहुत बड़ी समस्या बन जाएंगे ये अगर आज अड्रेस नहीं किया गया तो नितीश सरकार जिस जंगल राज के इतिहास की बात करती है जिससे निकालने की बात करती है आने वाले समय में आप सीमांचल बिहार के जरीए उसको पूरे बिहार और आसपास के इलाकों में बोने का काम करेंगे खैर समालिये बिहार को और खास करके अभी के लिए सीवान चल भिहार को और इस दिशा में पहला कदम बढ़ाएं ये कि इस वीडियो को शेयर करें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक धन्यवाद अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे थे तो जनता जिंचन को सब्सक्राइब करें आप हैई आपूँ में जिंचराइम धीडियो कि रखा है आप हम फिर वीडियो को संहे रखाईब करें आप जो भानाप मों खुजा है लाई ऑफल झाल ओर घुर आप करें अलाप में पूद वैंग सुने